प्रिय मित्रों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Study With Pradeep पे। आज सुपर ऑब्जेक्टिव की सीरीज में हम लोग पढ़ने चल रहे हैं कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्नों को जो आपके Ro aro, Gic, GS तथा यूपी पीसीएस एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पहला सेगमेंट, पहला क्वेश्चन इस सेगमेंट का देखते हैं क्या है आज के इस सेगमेंट में। तो सबसे पहला क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है कि महाभारत के अनुसार, महाभारत आप जानते हैं, महाभारत के अनुसार उत्तरी पांचाल की राजधानी स्थित थी, यानी उत्तरी पांचाल राज्य जो था उसकी राजधानी कहाँ स्थित थी, ये आपसे पूछा जा रहा है। एक कब पूछा जा रहा है कि महाभारत काल में जो उत्तरी पांचाल था उसकी राजधानी कहाँ स्थित थी। अपना आंसर भेजें कि उत्तरी पांचाल की राजधानी कहाँ स्थित थी। यह आपके यूपी पीसीएस 2006 के एग्जाम में पूछा गया है। उत्तरी पांचाल की राजधानी आपको बताना है कहाँ पे थी। उत्तरी पांचाल की राजधानी आपकी कहाँ थी? अहिछत्र में थी। कहाँ थी? अहिछत्र में थी। तो यहाँ पर अगर इसका डिस्क्रिप्शन देखें तो यहाँ पर दिया गया है उत्तरी पांचाल की राजधानी अहिछत्र थी तथा दक्षिणी पांचाल की राजधानी काम्पिल्य थी। दोनों क्वेश्चन यहाँ पे दिए गए हैं। उत्तरी पांचाल की राजधानी अहिछत्र थी तथा दक्षिणी पांचाल की राजधानी काम्पिल्य थी। हस्तिनापुर और इंद्रप्रस्थ कुरु की राजधानी थे। हस्तिनापुर तथा इंद्रप्रस्थ दोनों किसकी राजधानी थे? कुरु के राजधानी थे, जबकि मथुरा सूरसेन की राजधानी थी। यहाँ पे चार पांच राजधानियों के बारे में दिया गया है। सोलह जनपद की चार पांच राजधानियां, यानी महाभारत काल की चार पांच राजधानियां दी गई हैं। इनको याद कर लीजिए कि आप बताइए उत्तरी पांचाल की राजधानी अहिछत्र, दक्षिणी पांचाल की राजधानी काम्पिल्य, हस्तिनापुर तथा इंद्रप्रस्थ दोनों कुरु की राजधानी थी, और जबकि मथुरा सूरसेन की राजधानी थी। मैं आपको बता दूं कि इस सीरीज का मतलब है कि रिपीटेड और रिलेटेड क्वेश्चन। रिपीटेड क्वेश्चन आपके एग्जाम में बीस परसेंट आते हैं, जबकि रिलेटेड क्वेश्चन आपके एग्जाम में साठ परसेंट आते हैं। अब बात करते हैं साठ परसेंट के बाद जो आपका नया क्वेश्चन बनता है वो ज़्यादातर आपके क्वेश्चन कहाँ से बनाए जाते हैं, वो क्वेश्चन आपके बनाए जाते हैं करंट अफेयर्स के, कुछ बजट वगैरह के। तो उसमें हर साल मुद्दा चेंज कर देते हैं, एक ही चीज़ रिपीट नहीं करते, ठीक है। अगर किसी साल मान लेते हैं कि ग्रैंड ग्रैंड स्लैम पूछा तो अगली साल जो हो तो ऑस्ट्रेलियन ओपन पूछ लेगा, फ्रेंच ओपन पूछ लेगा। तो करंट अफेयर्स के क्वेश्चन कुछ रिपीट होते हैं, यानी टोटल अस्सी परसेंट पेपर जो आपका आता है, यह अस्सी परसेंट पेपर आपका कहीं ना कहीं रिलेटेड और रिपीटेड क्वेश्चन से आता है। आपको भ्रमित करने के लिए आपको अलग-अलग तथ्य बताए जाते हैं कोचिंग संस्थानों के द्वारा, बड़े-बड़े इंस्टीट्यूट के द्वारा, ठीक है। मैं ऐसी बातें बोल देता हूँ, इसलिए कभी-कभी मुझे फ़ोन भी आते हैं बड़े-बड़े इंस्टीट्यूट के, दो चार बार फ़ोन भी आ चुके हैं कि आप क्यों इस तरह से कहते हैं, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ वो आपको भ्रमित करेंगे। और जब आप उनका नोट्स उठाएंगे, उनकी कॉपी उठाएंगे, उनकी किताब उठाएंगे, उनकी सीरीज उठाएंगे, तो आपको यही सारे प्रश्न वहाँ पे रिपीट किए हुए दिए होते हैं। मैं ये नहीं समझ पाता कि जब यही क्वेश्चन, चाहे वो घटना चक्र का हो, परीक्षा वाणी का हो, दृष्टि का हो, किसी अन्य पुस्तक का हो, चाहे वो महेश बर्नवाल का हो या किसी अन्य पुस्तक का, हम जिसकी भी चर्चा कर लें उस पुस्तक का क्वेश्चन हो, जब वो पुस्तक में छपा है तब तो एग्जाम में नहीं आ रहा है, लेकिन जब तुम्हारे कोचिंग में उसे छाप दिया गया तो एग्जाम में आएगा। तो इस चीज़ से आप दिग्भ्रमित मत होइए। मैं स्पष्ट रूप से आपसे बता दूं कि ये चीज़ें सिर्फ आपको भ्रमित करने के लिए दिया जाता है ताकि आप उनका सब्सक्रिप्शन खरीदें, उन्हें पैसा दें, उनको प्रॉफिट हो, ठीक है। बात यह है कि आप जो भी बुक पढ़ते हैं वो बुक आपके लिए बुरी नहीं है। आप, मैंने देखा कई ऐसे बड़े संस्थानों के नोट्स मैंने देखा है कि उन्होंने उठा करके सीधे सीधे घटना चक्र और परीक्षा वाणी का मिक्सचर करके एक चैप्टर इसका एक चैप्टर उसका उसको प्रिंट करवा दिए, ठीक है। अब उसको प्रिंट करवा करके अपना नीचे वो नाम हम लिख दिए। तो अब बात यह है कि देखिए, ऐसा तो है नहीं कि उत्तर प्रदेश का जो भूगोल है वो बदल दिया जाएगा, जो उत्तर प्रदेश का इतिहास है बदल दिया जाएगा, जो भारत का भूगोल इतिहासों का बदल बदला नहीं जाएगा, ठीक है। तो आप किसी बुक को ख़राब क्यों कहते हैं? जो बुक है आपके लिए बहुत अच्छी हैं, आप सभी बुक से प्रैक्टिस करिए जो भी आपके पास संसाधन उपस्थित है, ठीक है। आप प्रैक्टिस करने के लिए मैंने आपसे कई बार बताया कि मैं घटना चक्र का घटना चक्र का जो पूर्वावलोकन है, आठों सीरीज मेरा पूरा टारगेट है कि मैं एग्जाम से पहले आठों सीरीज खत्म करा दूंगा आपका, यानी आठों सीरीज के जितने भी क्वेश्चन है रिपीटेड और रिलेटेड करके मैं सभी व्याख्या के साथ आपका खत्म करा रहा हूँ। बस आपकी संख्या कम होने के कारण कभी-कभी दिल टूटने लगता है, ठीक है। हर आदमी काम क्यों करता है कि भाई चलिए, अब आप लोग दिग्भ्रमित हो जाते हैं, लोगों के कहने में भ्रमित होने लगते हैं, इससे क्या होता है कि आपका भी नुकसान होता है और उनको तो प्रॉफिट हो जाती है, आपको फ्री की चीज़ें मिलती है तो आपको लगता है कि इस कंटेंट में दम नहीं है, ठीक है। आपको सारी चीज़ें, अब देखिए आप नर्सरी के बच्चे तो हैं नहीं कि आपको उंगली पकड़ के सिखाया जाएगा बाबू ये देखो आ होता है, इसे ए कहते हैं, इस तरह से तो आपको सिखाया नहीं जा सकता, ठीक है। आपको क्वेश्चन की प्रैक्टिस कराई जा रही है, उस क्वेश्चन की प्रैक्टिस में आपको क्या है कि आपको रिपीटेड क्वेश्चन भी मैंने दिखा दिया, स्पष्ट आप पढ़ सकते हैं। उसके बाद मैंने उसका रिलेटेड क्वेश्चन की व्याख्या भी पूरी दिखा दी जिसे आप स्पष्ट रूप से पढ़ सकते हैं। सपोर्ट डेट का आप कोई काम कर रहे हैं, मान लीजिए भोजन पका रहे हैं या आप खाली बैठे हैं, इच्छा नहीं हो रही पढ़ने की, ठीक, तो आप मोबाइल ऑन करके रख दीजिए, प्रैक्टिस पेपर चल रहा है, 25 से 30 क्वेश्चन होते हैं, 20 से 22 मिनट का समय लगता है, आप आराम से उस क्वेश्चन को करते रहिए। ये सब बातें मैं हर एक सीरीज में नहीं कहता, लेकिन जब आप लोगों की संख्या कम आती ना तो थोड़ा सा दुख होता है कि यार मैं इतना काम कर रहा हूँ, कलेक्शन कर रहा हूँ, बता रहा हूँ, और सामने वाला मित्र है कि उसे उसका वैल्यू नहीं दे रहा है। तो थोड़ा सा इस पर आप लोग देखा करें, अपने दोस्तों को भी शेयर करिए, थोड़ा सा चैनल को सपोर्ट करिए। देखिए आप हमें सपोर्ट करेंगे, हम आपके लिए पूरा काम करने को तैयार हैं। हम आपको अभी यही नहीं पीईटी की क्लास पूरी फ्री दे रहे हैं, पूरा पीडीएफ नोट्स भी उसका प्रोवाइड करा रहे हैं। पीडीएफ करवाने में आपको खुद पता होगा कि कितना पैसा लगता है। तो ये सारी चीज़ें आपको लिए अगर कर, की जा रही हैं तो एक कहीं ना कहीं आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, जो आपके आने वाले दिनों में काम देंगे। चैनल लगातार ग्रो करके आपके हर एक परीक्षा की तैयारी करवाने की कोशिश में है कि आपको बहुत सपोर्ट करे। बस आप थोड़ा सा सपोर्ट करें, हम आपको पूरा सपोर्ट करें, ना कि फाइनेंशियल सपोर्ट नहीं, बस आपके साथ की ज़रूरत है, आपके क्लास की ज़रूरत है, आप लोगों के प्यार की ज़रूरत है। बस थोड़ा सा प्यार दीजिए, हम आपको बहुत सारा प्यार लुटाने के लिए हर वक्त राजी हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, बातें कम काम ज़्यादा।
आगे बढ़ेंगे तो अगला प्रश्न हम लोग, अगला प्रश्न है इस सीरीज का आपका, चंपा किस महाजनपद की राजधानी थी? चंपा किस महाजनपद की राजधानी थी? ये आपको बताना है चंपा किस महाजनपद की राजधानी थी। जल्दी से बता दिए चंपा किस महाजनपद की राजधानी थी। क्वेश्चन का आंसर देना है। UP RO A R O exam mains में पूछा गया प्रश्न है 2014 में, और यही सेम प्रश्न 2016 के पेपर में भी रिपीट हुआ है। सेम टू सेम प्रश्न आप जाके मिला लीजिए। और यही प्रश्न यूपीएसआई में भी पूछा गया है। यहाँ पे सारी चीज़ें लिखी नहीं गई हैं, लेकिन ये सच है कि आपसे पूछा गया है अलग-अलग। और ये चीज़ आप देखे होंगे जब प्रैक्टिस पेपर आपका रेलवे का चल रहा था तो रेलवे में भी ये प्रश्न आया हुआ है। तो चंपा किस महाजनपद की राजधानी थी आप बताएंगे? अंग की राजधानी थी। कहाँ की राजधानी थी? अंग की राजधानी थी। एक सेकेंड रुक जाइए थोड़ा सा, हाँ, अंग की राजधानी थी। चलें आगे बढ़ जाएं। उत्तरी बिहार के वर्तमान भागलपुर तथा मुंगेर के जिले अंग जनपद महाजनपद के अंतर्गत थे। इसकी राजधानी चंपा थी। महाभारत और पुराणों में चंपा का प्राचीन नाम मालिनी प्राप्त होता है। दीर्घ निकाय के अनुसार इस नगर निर्माण की योजना वास्तुकार महागोविंद ने की थी। महापरिनिर्वाण सूत्र में चंपा के अतिरिक्त पांच अन्य नगरों के नाम मिलते हैं, जो है राजगिरी, श्रावस्ती, साकेत, कौशाम्बी और बनारस। ठीक है, चलिए आगे बढ़ जाते हैं। छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व, छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व में सुक्तिमती राजधानी कहाँ की थी? यानी सुक्तिमती राजधानी थी, किसकी राजधानी थी सुक्तिमती? आपको बताना सुक्तिमती किसकी राजधानी थी। छठी शताब्दी ईसा पूर्व में सुक्तिमती राजधानी थी, किसकी राजधानी थी आपको ये बताना है। तो आप कहेंगे राजधानी थी चेदी की। किसकी राजधानी थी? चेद की राजधानी थी। और छठी शताब्दी ईसा पूर्व में आधुनिक बुंदेलखंड के पूर्वी तथा पश्चिमी सीमावर्ती भागों में चेदी महाजनपद स्थित था। इसकी राजधानी सोत्थिवती थी, जिसकी पहचान महाभारत में सुक्तिमती नाम से की गई है। गोवे गोदावरी नदी के तट पर स्थित महाजनपद था। कह रहा हुआ कौन सा ऐसा महाजनपद था जो गोदावरी नदी के तट पर स्थित था? जल्दी बताइए, गोदावरी नदी के तट पर स्थित महाजनपद का नाम बताना है। अस्क महाजनपद है। कौन सा महाजनपद है? अस्क महाजनपद है। अस्क महाजनपद की राजधानी कहाँ स्थित थी? गोदावरी नदी के तट पे। बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय तथा जैन ग्रंथ भगवती सूत्र के में छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व में वर्णित सोलह जनपदों के अस्क या अस्मक नर्मदा तथा गोदावरी नदियों के मध्य स्थित था, जिसकी राजधानी पैठन या पोतन अथवा पोटिल प्राचीन नाम प्रतिष्ठान भी थी। ठीक, मगध की राजधानी कौन सी थी? मगध की राजधानी कौन सी थी ये आपको बताना। मगध की राजधानी कौन सी थी? तो मगध की राजधानी कौन सी थी जल्दी से बता दीजिए। मगध की राजधानी कौन सी थी? गिरिब्रज राजगृह मगध की राजधानी बहुत ज़्यादा पूछी गई है। गिरिब्रज राजगृह जो है ये मगध की राजधानी थी, बहुत ज़्यादा पूछी गई है आपसे एग्जाम में, तो आप इसे याद कर लीजिए। अगले आगे बढ़ जाते हैं। मगध की प्रारंभिक राजधानी कौन सी थी? मगध की प्रारंभिक राजधानी कौन सी थी? तो राजगृह। एक सेकंड माफ करिए, अच्छा हाँ, राजगृह जिसे हम लोग क्या कहते हैं? गिरिव्रज कहते हैं। राजगृह जिसे हम लोग क्या कहते हैं? गिरिव्रज कहते हैं। राजगीर अथवा राजगृह बिहार में नालंदा जिले में स्थित एक प्रसिद्ध शहर एवं अधिसूचित क्षेत्र है। प्राचीन काल में यह मगध साम्राज्य की राजधानी था। माना जाता है कि भगवान महावीर स्वामी ने वर्षा ऋतु में राजगृह में सर्वाधिक समय व्यतीत किया था। यहाँ प्रथम बौद्ध संगीत का आयोजन हुआ था। एवं जैन ग्रंथों से प्राप्त होता है कि भगवान महावीर ने अपना प्रथम प्रवचन राजगीर के विपुलगिर नामक स्थान पर दिया तथा मुसलमान फकीर मखदूम शाह ने भी इसी स्थान पर साधना ली थी। फिर से देखते हैं, कह रहा है भगवान महावीर ने अपना प्रथम प्रवचन राजगीर के विपुलगिर नामक स्थान पर दिया तथा मुसलमान फकीर मखदूम शाह ने इसी स्थान पर साधना ली थी। आपसे प्रश्न पूछा जा रहा है कि वह कौन सा स्थान था जहां पे मुसलमान ने साधना ली थी महावीर स्वामी से, तो वो आप बताएंगे कौन मुसलमान था। फकीर मखदूम था विपुलागिर में, और विपुलागिर कहाँ है? राजगीर में। ठीक है, राजगीर के निकट वन में जरासंध की बैठक नामक एक बरादरी स्थित है जो महाभारतकालीन बताई जाती। महाभारत के वन पर्व में राजगृह को जरासंध की राजधानी बताया गया है। हेनसांग ने भी राजगृह में कई स्थानों का वर्णन किया है जिनमें गौतम बुद्ध का संबंध बताया गया है। निम्नलिखित में से कौन सा मगध साम्राज्य की राजधानी नहीं रहा? कह रहा है कौन ऐसा है जो मगध साम्राज्य की राजधानी नहीं रहा, इसे आपको बताना है। कौन ऐसा है जो मगध साम्राज्य की राजधानी नहीं रहा? तो कौशाम्बी जो है मगध साम्राज्य की राजधानी नहीं रही, नहीं पूछा जा रहा है। गिरिव्रज, राजगिरी और पाटलिपुत्र तीनों मगध साम्राज्य की राजधानी रही है। ठीक है, गिरिव्रज या राजगिरी और पाटलिपुत्र प्राचीन काल में क्रमशः मगध साम्राज्य की राजधानी रहे थे, जबकि कौशाम्बी पर वत्स राज का शासन था। किसका शासन था? वत्स राज का शासन था। किसका? वत्स राज का शासन था।
हर्यक वंश के शासक के दौरान मगध की राजधानी राजगृह से पाटलिपुत्र लाई गई थी। प्राचीन श्रावस्ती का नगर विन्यास किस आकृति का है? प्राचीन श्रावस्ती का नगर विन्यास किस आकृति का है? आपको बताना है प्राचीन श्रावस्ती का नगर विन्यास किस आकृति का है, तो जल्दी से बता दिए किस आकृति का है। अर्धचंद्राकार है। कैसा है? अर्धचंद्राकार है। कैसा है? अर्धचंद्राकार है। मगध के किस प्रारंभिक शासक, मगध के किस प्रारंभिक शासक ने राज्यारोहण के लिए अपने पिता की हत्या की और स्वयं उस इसी कारणवश अपने पुत्र द्वारा मारा गया? कह रहा को कौन सा ऐसा शासक था मगध का जिसने राज्यारोहण के लिए अपने पिता की हत्या कर दी और उसका बेटा उसकी हत्या कर दिया और उसी राज्याभिषेक के लिए? तो उसका नाम आपको बताना है। तो उसका नाम आप जानते हैं अजातशत्रु है। क्या नाम है? अजातशत्रु। अजातशत्रु जो है अपने बाप को मारा था और उसका पुत्र अजातशत्रु को मारा था। देखते हैं मगध का शासक अजातशत्रु चार सौ बानवे से चार सौ साठ ईसा पूर्व अपने पिता हर्यक वंश के संस्थापक बिंबिसार की हत्या कर राजगद्दी पर बैठा था। इसकी हत्या उसके पुत्र उदयन कौशाम्बी के वत्स राजा उदयन से भिन्न है। एक उदयन जो है ये दूसरे हैं और कौशाम्बी के राजा उदयन जो है दूसरे हैं। ये उदयन ही है और ये उदयन है, ठीक है, से भिन्न उदयन ने उसकी हत्या कर दी थी, ठीक। अजातशत्रु के वंश का नाम क्या था? अजातशत्रु के वंश का नाम हर्यक वंश था। क्या नाम था? हर्यक वंश था। बिंबिसार का शासक था, बिंबिसार का पुत्र था अजातशत्रु, जिसने अपने बाप की हत्या की थी और उसके बाद उसके वंश का नाम क्या था? हर्यक वंश था। नंद वंश के पश्चात मगध पर किस राजवंश ने शासन किया था? नंद वंश के पश्चात मगध पर किस राजवंश ने शासन किया था? आपको ये बताना है कि नंद वंश के पश्चात मगध पर किस राजवंश ने शासन किया था। तो आप कहेंगे मौर्य राजवंश ने। किसने किया था? मौर्य राजवंश ने शासन किया था। किसने? मौर्य राजवंश ने। मगध के नंद वंश की स्थापना शिशुनाग वंश का अंत करके की गई थी। नंद वंश में कुल नौ राजा हुए थे। उग्रसेन जिसे पुराणों में महापद्म कहा गया, पंडुक, पंडुगत, भूतपाल, राष्ट्रपाल, गोविष्ण, ठीक है, गोविष्णाक और उसके बाद दस सिद्धक, कैवर्त, धना घनानंद। नंद वंश के अंतिम काल में जनता से बलपूर्वक धन वसूलने तथा छोटी छोटी वस्तुओं पर भारी कर लगाने के कारण जनता शासकों के विरुद्ध हो गई और चारों ओर घृणा एवं असंतोष का वातावरण व्याप्त हो गया। इसी का लाभ उठाकर चंद्रगुप्त मौर्य ने चाणक्य के सहयोग से घनानंद की हत्या कर नंदवंश का अंत कर दिया। इस प्रकार नंदवंश के पश्चात मगध पर मौर्य वंश का शासन स्थापित हुआ। राजा नंद का उल्लेख करने वाला अभिलेखी प्रमाण है। राजा नंद का उल्लेख करने वाला अभिलेखी प्रमाण है। कौन सा अभिलेखी प्रमाण है? जल्दी से बता दीजिए। राजा नंद का उल्लेख करने वाला अभिलेखी प्रमाण है, जल्दी से बताइए कौन सा प्रमाण है। खारवेल का हाथी गुफा अभिलेख। कौन है? खारवेल का हाथी गुफा अभिलेख।
कलिंग के चेदि वंश का सबसे प्रतापी शासक खारवेल था, जिसके विषय में जानकारी का प्रमुख स्रोत उसका हाथी गुफा अभिलेख है। नंदवंशी शासक महापद्मनंद कलिंग में नहर खुदवाए जाने का उल्लेख इस अभिलेख में किया गया, अर्थात यह नहरों की जानकारी देने वाला प्रथम अभिलेखी साक्ष्य है। कौन? कल हाथी गुफा अभिलेख नहरों की जानकारी देने वाला प्रथम अभिलेखी साक्ष्य है। इस अभिलेख में जैन भिक्षुओं को ग्राम दान में दिए जाने का उल्लेख है। साथ ही इस अभिलेख में यह भी पता चलता है कि खारवेल ने दक्षिण में तीन राज्यों चोल, चेर एवं पांड्य को पराजित किया था। पांड्य शासक ने उस पांड्य शासक से उसने गधे से हल चलवाया था, अतः विकल्प ए सही है। मगध का कौन सा सम्राट अपरो परशुराम के नाम से जाना जाता है? कह रहा मगध का कौन सा ऐसा सम्राट है जो अपरो परशुराम के नाम से जाना जाता है, इसके बारे में बताना। अपरो परशुराम के नाम से जाना जाता है, उसे हम लोग कहते हैं महापद्मनंद। क्या कहते हैं? महापद्मनंद। मगध पर शिशुनाग वंश के पश्चात नंद वंश का वर्चस्व स्थापित हुआ। नंद वंश का संस्थापक महापद्मनंद अथवा उग्रसेन था। पुराणों में महापद्मनंद को सर्वक्षत्रांतक और अपरो परशुराम के नाम से जाना जाता है। महापद्मनंद को शिशु वंश के शिशुनाग वंश के पश्चात नंद वंश का वर्चस्व स्थापित हुआ। नंद वंश का संस्थापक महापद्मनंद तथा उग्रसेन था। पुराणों में महापद्मनंद को सर्वक्षत्रांतक और अपरो परशुराम कहा जाता है। यूनानी आक्रमण के बारे में पढ़ लेते हैं कुछ। सिकंदर के हमले के समय भारत सिकंदर के हमले के समय उत्तर भारत पर निम्नलिखित राजवंशों में से किसका शासन था? कह रहा किसका शासन था? तो नंद वंश का शासन था। किसका शासन था? नंद वंश का शासन था। आईएएस में पूछा गया है महापद्मनंद के उत्तराधिकारी उत्तराधिकारियों की संख्या पुराणों और बौद्ध ग्रंथों में आठ मिलती है। इस वंश का अंतिम शासक घनानंद था, जो सिकंदर का समकालीन था। उसे यूनानी लेखकों ने अग्रमीज कहा है, अग्रमीज कहा है। जेनोफो जेनोफोन उसे बहुत धनाढ्य व्यक्ति बताता है। भद्रशाल उसका सेनापति था। भद्रशाल उसका क्या था? सेनापति था। निम्नलिखित में से मगध का कौन सा राजा सिकंदर महान के समकालीन था? कह रहा है कौन सा ऐसा राजा है जो सिकंदर महान के समकालीन था? उसका नाम क्या था? धनानंद था। उस वीर भारतीय राजा का नाम बताइए जो सिकंदर ने झेलम के तट पर पराजित किया था, जिसे सिकंदर ने झेलम के तट पर पराजित किया था। उस वीर भारतीय राजा का नाम बताइए जिसे सिकंदर ने झेलम के तट पर पराजित किया था। उसका नाम था पुरुष, पुरु, पोरस का राजा था पुरु। क्या नाम था? पुरु। पुरु पोरस का राजा झेलम और चिनाब नदी के बीच बसा हुआ था। पुरु जो है वो पोरस, पुरु का राजा, पुरु का राज्य झेलम नदी के बीच बसा हुआ था। सिकंदर ने झेलम नदी के तट पर पूर्व को पराजित किया, परंतु उसकी वीरता से प्रभावित होकर सिकंदर ने उसे अपना मित्र बना लिया तथा उसे अपना राज्य और सब कुछ नए इलाके प्रदान कर दिए। निम्नलिखित में से कौन सिकंदर के साथ भारत में नहीं आया था? कह रहा कौन ऐसा है जो सिकंदर के साथ भारत नहीं आया था? वो था डायमेकस, नेरियाकस, आइनेसिक्रिटस और अरिस्टोबुलस। ये तीनों सिकंदर के साथ आए थे, लेकिन डायमेकस सिकंदर के साथ नहीं आया था। ठीक है, डायमेकस सिकंदर के साथ भारत नहीं आया था। स्ट्रोबो के अनुसार सीरिया के राजा एंटियोकस ने डायमेकस नामक अपना एक दूत बिंदुसार के राज्यसभा में भेजा था। तो इस प्रकार से ये आज के सुपर ऑब्जेक्टिव की सीरीज आपकी कंप्लीट होती है। मुझे उम्मीद है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे, अपने दोस्तों को शेयर कर चुके होंगे। फिर हम लोग मिलेंगे किसी और क्लास में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय हिंद।